Hi friends, welcome to my channel Anju creation. आज मैं आप सबके लिए देखिए ये बहुत ही प्यारा सा doormat लेके आई हूँ और इसे बनाना देखिए बहुत ही ज़्यादा इजी है। और ये देखिए एक फ्लावर doormat है, तो इसे देखिए मैंने दो कलर में बनाया है। आपकी इच्छा हो तो आप इसे एक सिंगल कलर से भी बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इस doormat को बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे ट्वेंटी फंदे लिए हैं, टेन फंदे ग्रीन कलर के और फिर उसके बाद टेन फंदे पिंक कलर से लिए हैं। और साथ ही देखिए मैं सेवन नंबर की सिलाई यूज़ कर रही हूँ इसे बनाने के लिए। यहाँ पे देखिए मैंने ऊन को डबल कर रखा है ताकि ये doormat अच्छा बने, मोटे ऊन से doormat ज़्यादा अच्छा बनता है। तो चलिए फ्रेंड्स इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए हमें ये एक सिलाई पूरा उल्टा उल्टा बुनना है। तो पिंक वाले फंदे जो है वो हम पिंक कलर से बुनेंगे और ग्रीन वाले ग्रीन कलर से। तो अभी देखिए ये हमारा अलग अलग हो गया है। इसे साथ में देखिए कैसे ज्वाइन करना है। ये ऐसे करेंगे हम, ये पिंक वाले ऊन को ग्रीन वाले ऊन के ऊपर कर देना है और फिर इसे बुनना है। अब इधर से भी देखिए ये हमारी दूसरी सिलाई है और इसे भी हमें पूरा देखिए उल्टा बुनना है। तो पहला फंदा स्लिप करेंगे और बाकी सारे फंदे हम उल्टा बुन लें। अब देखिए यहाँ पे भी ऐसे अलग अलग है। तो अब देखिए इधर के पिंक वाले फंदे हमें पिंक कलर से बुनने हैं। तो पिंक वाले ऊन को हमें अपनी तरफ करना है और ग्रीन वाले को पीछे। तो इसे देखिए ऐसे करेंगे हम और ये पिंक वाले को अपनी तरफ करेंगे, ये इस तरह से। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे क्रॉस बन रहा है। और फिर ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं ताकि ये दोनों एक साथ फिक्स हो जाएं, दोनों कलर।
ये दूसरी सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई है। अब ये देखिए तीसरी सिलाई है, इसे देखिए कैसे बनाना है। यहाँ पे हम एक फंदा बढ़ाएंगे, तो पहला फंदा स्लिप करेंगे, फिर देखिए हमें एक फंदा बढ़ाना है, तो फंदा देखिए इस तरह से हम बढ़ाएंगे। आपको जो भी मेथड आता हो आप उस मेथड से फंदा बढ़ा लें। और उसके बाद देखिए सारे फंदे जो पिंक कलर से हैं उसे पिंक कलर से बुन लेना है। अब देखिए इधर वाले फंदे ग्रीन कलर से, तो उनको अपनी तरफ करना है, यानी कि ग्रीन के ऊपर ऐसे करेंगे हम। और फिर इधर देखिए एट फंदे ही हम उल्टे बुनेंगे। टोटल यहाँ पे टेन फंदे हैं, दो फंदे हम पीछे छोड़ेंगे और एट फंदे बुनेंगे। अब यहीं से देखिए हमें सिलाई पलट लेना है और ऊन को अपनी तरफ करेंगे। अब इधर से देखिए जो ग्रीन वाले फंदे हैं उसे ग्रीन कलर से बुनेंगे। अब देखिए ग्रीन वाले ऊन को पीछे और पिंक वाले ऊन को आगे करना है, तो इसे पीछे करेंगे और इस तरह से आगे करेंगे और फिर इधर के सारे फंदे पिंक कलर से बुन दें। ये ऐसे। अब ये देखिए पांचवी सिलाई है। यहाँ पे देखिए फिर से हमें एक फंदा बढ़ाना है। जब भी हम ये रॉन्ग साइड में आएंगे तो एक फंदा बढ़ाएंगे। टोटल हमें यहाँ पे किनारे पांच फंदे बढ़ाने हैं, तो एक मैंने बढ़ा लिया, दूसरा फंदा देखिए अब बढ़ाएंगे हम। तो पहला फंदा स्लिप करेंगे, उसके बाद ऊन को अपनी तरफ करके ये इस तरह से एक फंदा बढ़ा लें और फिर जो फंदे जिस कलर के हैं उस कलर से बुन लेना है।
अब यहाँ पे देखिए हमें ग्रीन कलर से छः फंदे ही बुनने हैं। इधर लास्ट में हमें चार फंदे छोड़ने हैं, दो फंदे हमने पहले छोड़े थे और दो फंदे हम इस सिलाई में पीछे छोड़ेंगे। अब यहीं से देखिए सिलाई पलट लें, उनको अपनी तरफ करके ये ग्रीन वाले फंदे ग्रीन कलर से, अब ग्रीन वाले को पीछे और पिंक को आगे। देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे ध्यान देना है कि ऐसे क्रॉस बन जाए। जो हमने फंदा देखिए बढ़ाया था उसे हम इस सिलाई में बुन देंगे। अब देखिए ये सातवीं सिलाई है। इधर फिर से देखिए हमें एक फंदा बढ़ाना है, तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उसके बाद ऊन को अपनी तरफ करके फिर से देखिए यहाँ पे एक फंदा बढ़ाएंगे और फिर इधर के ये पिंक वाले फंदे सारे पिंक कलर से बुनेंगे। तो अभी देखिए हमने यहाँ पे तीन फंदे बढ़ा लिए हैं और दो फंदे अभी हमें और बढ़ाने हैं। अब इसे ऐसे करेंगे और फिर अब देखिए ग्रीन कलर से हमें फोर फंदे ही बुनने हैं, वन टू थ्री और ये फोर। इस बार देखिए पीछे हम सिक्स फंदे छोड़ेंगे, पहले दो छोड़ा, फिर उसके बाद दो, फिर दो, तो टोटल सिक्स फंदे हो गए। अब यहीं से देखिए सिलाई पलट लेंगे। अब इधर देखिए सेम वैसे ही बुनना है जिस कलर से फंदे दिख रहे हैं, तो ये सिलाई आप कंप्लीट कर लें। उसके बाद हम जब इस साइड आएंगे यानी रॉन्ग साइड, तो फिर से देखिए हमें यहाँ पे एक फंदा बढ़ाना है और यहाँ लास्ट में देखिए फिर से ये दो फंदे और छूटेंगे, यानी कि टोटल एट फंदे हम पीछे छोड़ेंगे और दो फंदे ही बुनेंगे। तो इसे ऐसे ही करते हुए देखिए हमें बनाना है। जब भी इस साइड आएंगे हम तो एक फंदा इधर बढ़ाएंगे और दो फंदे इधर पीछे छोड़ते जाएंगे। तो यहाँ पे टोटल पाँच फंदे हम बढ़ा लें और ग्रीन के ये सारे दस फंदे हमारे छूट जाएंगे। तो ये मैं आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ।
तो ये देखिए, ये मैंने यहाँ तक बना लिया है। इसमें मैंने इधर पांच फंदे भी बढ़ा लिए हैं और इधर सारे फंदे पीछे छूट गए हैं। अब अब देखिए हमें क्या करना है, जैसे हमने यहाँ पे फंदे बढ़ाए हैं वैसे ही अब हम यहाँ फंदे घटाएंगे भी। तो देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे, उसके बाद हम ये दो का एक करेंगे। तो इस तरह से देखिए हमारा यहाँ पे एक फंदा घट जाएगा। फिर बाकी जितने पिंक फंदे हैं उसे पिंक कलर से बुन लें। अब देखिए हम ये इधर ये दो फंदे इसमें और बुन देंगे। जैसे हम पीछे छोड़ते गए थे दो दो करके, वैसे ही हम इधर पे दो दो इसमें ऐड करते जाएंगे। अब देखिए यहीं से हम सिलाई पलट लें। फिर देखिए ग्रीन वाले ऊन को अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर ग्रीन ऊन पीछे, पिंक ऊन आगे, और इधर के ये फंदे हम बुन दें उल्टा उल्टा पूरा। अब इधर से देखिए फिर से हमें एक फंदा यहाँ घटाना है, तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, उसके बाद यहाँ पे दो का एक करेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे दो फंदे घटा लिए। अब देखिए इधर हम फिर से ये दो ग्रीन हमने बुना था तो इसमें दो ग्रीन हम और ऐड कर लेंगे। तो टोटल फोर ग्रीन फंदे हमें यहाँ बुनने हैं। ये दो ग्रीन ऐड करने से पहले देखिए यहाँ पे हम नीचे से ये एक और ये दो फंदा उठा लें। यहाँ पे गैप ना आए इसलिए हमने यहाँ पे दो फंदे उठाए हैं। और उसके बाद देखिए ये तीन फंदे हम एक साथ बुनेंगे, दो जो हमने नीचे से उठाए थे और एक इधर वाला फंदा, ताकि यहाँ पे एक्स्ट्रा फंदा ना बने। और फिर ये एक ग्रीन वाला फंदा, तो टोटल चार फंदे हो गए। फिर यहीं से पलट लें।
तो सीधी साइड में देखिए हमें वही करना है जो हम पहले भी करते आ रहे थे, बस जो भी चेंजेस करने हैं हमें रॉन्ग साइड ही करनी है। अब फिर से देखिए उल्टी साइड आ गए हम। अब यहाँ पे देखिए फिर से एक फंदा घटाएंगे हम, तो पहला फंदा स्लिप करके उनको अपनी तरफ करेंगे और ये दो का एक करेंगे। तो ये तीसरा फंदा है जो हम घटा रहे हैं। और इसे देखिए फिर हम यहाँ तक पिंक कलर से बुनेंगे। उसके बाद इस बार हम यहाँ पे सिक्स फंदे ग्रीन से बुनेंगे। वन टू थ्री फोर। अब फिर से देखिए यहाँ पे ऐसे होल दिख रहा है, तो ये दो फंदा हम यहाँ नीचे से उठा लें और फिर ये देखिए हम ये तीनों फंदों को एक साथ बुन लें। तो ये फाइव हो गए और ये सिक्स फंदे हमने यहाँ बुन लिए। फिर देखिए यहीं से हम सिलाई पलट लें और ऊन को अपनी तरफ करके देखिए जो फंदा जिस कलर से दिख रहा है उसी कलर से बुन दें। फिर देखिए जब हम इस साइड आएंगे तो फिर से इधर हम एक फंदा घटाएंगे और जब यहाँ पे आएंगे तो दो फंदे इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे देखिए नीचे से हम दो फंदा उठाना ना भूलें। तो ऐसे ही करते हुए देखिए यहाँ पे हम टोटल चार सिलाइयाँ और बना लें, दो फंदे इधर घटा लें और ये चारों को इसमें हम ऐड कर लें। तो ये चार सिलाइयाँ मैं बनाकर फिर दिखाती हूँ। ये देखिए ये चार सिलाइयाँ मैंने यहाँ पे बुन ली है और ये देखिए एक कली हमारा बन गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे हम देखिए चोटी बनाएंगे। तो देखिए हमें कैसे करना है। चोटी बनाने के लिए हम यहाँ पे इसे सीधा सीधा बुनेंगे। तो ये एक फंदा तो हम स्लिप कर लें। उसके बाद देखिए ये हम ये हम ग्रीन वाला जो ऊन है इसे हम पीछे की तरफ करेंगे और ये एक फंदा हम ग्रीन कलर से सीधा बुनेंगे।
उसके बाद देखिए एक फंदा हम पिंक कलर से सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा देखिए ग्रीन कलर से सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा पिंक कलर से, फिर एक ग्रीन से, फिर एक फंदा पिंक से। तो हमें ये देखिए सीधा सीधा ही बुनना है। तो देखिए इसे हमें ऐसे ही करके देखिए बुनना है। इसे हम इससे पकड़ेंगे इस वाले उंगली से और फिर दूसरे कलर से बुनेंगे, तभी ये अच्छी चोटी बनेगी यहाँ पे। ये सिलाई देखिए कंप्लीट हो गई है। अब इस तरफ से देखिए हमें इसे उल्टा बुनना है। तो जैसे हमने बुना है वैसे ही बुनेंगे, एक पिंक एक ग्रीन एक पिंक, लेकिन उल्टा बुनेंगे। तो ये ग्रीन फंदा है इसलिए हम इसे ग्रीन कलर से ही उल्टा बुनेंगे। फिर ये पिंक है तो पिंक से ही, फिर देखिए ग्रीन से, फिर ये वाला फंदा पिंक से, एक ग्रीन और एक पिंक से बुनते हुए देखिए हमें ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेनी है। तो ये सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई है। अब फिर से वापस इधर आ गए। अब देखिए हमने जैसे ये कली बनाई है सेम ऐसी ही दूसरी ऊपर भी बनानी है। जैसे हमने यहाँ पे पहली सिलाई से स्टार्ट किया था सेम वैसे ऊपर भी हम बनाएंगे। तो देखिए पहले हम ये टेन फंदे पिंक कलर से बुनेंगे। तो पहला फंदा स्लिप कर लिया तो ऊन को अपनी तरफ करेंगे और साथ ही देखिए ये ग्रीन वाले ऊन को भी अपनी तरफ कर लेंगे, पर ग्रीन से हमें बुनना नहीं है, अभी हम सिर्फ पिंक कलर से बुनेंगे। तो टेन फंदे हम पिंक से बुन लें।
अब उसके बाद देखिए बाकी के जो बचे टेन फंदे हैं उसे हमें ग्रीन से बुनना है। तो ये ग्रीन ऊन देखिए इसलिए इसी तरफ किया था ताकि हम इधर वाला ग्रीन से बुन सकें। ये सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई है। अब इधर से देखिए हमें वही करना है जैसे हमने यहाँ पे बनाया था। एक फंदा इधर बढ़ाएंगे हम, तो पहला फंदा स्लिप करेंगे। उसके बाद देखिए ऊन को अपनी तरफ करके ये एक फंदा हम बढ़ा लें और फिर बाकी के फंदे हम इधर पिंक वाले पिंक से बुन लें। फिर इसे ऐसे करके ग्रीन से हम इधर आठ फंदे ही बुनेंगे, दो फंदे यहाँ पीछे छोड़ेंगे हम। अब इधर से सिलाई पलट करके जो फंदा जिस कलर से दिख रहा है उस कलर से बुन लें। फिर जब हम इस साइड आएंगे तो एक फंदा इधर बढ़ाएंगे और दो फंदे इधर पीछे छोड़ेंगे। तो सेम जैसे कली हमने यहाँ बनाई है वैसे ही कली हम यहाँ ऊपर भी बना लें। तो यहाँ पे टोटल देखिए आठ कलियाँ बनेंगी। आपकी जितनी कलियाँ बन जाए आप उतना बना लें। गोला इसे बस कंप्लीट करना है। तो ये मैं आपको पूरा बना करके फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे यहाँ तक बना लिया है। इसमें टोटल आठ कलियाँ बनी हैं। अब इसे देखिए इस तरह से हमें ज्वाइन करना है। तो ज्वाइन करने से पहले हम ये सारे फंदे घटा लें। तो आपको जिस भी तरीके से आता हो उस तरह से आप ये सब फंदे घटा लें। ये फंदे सारे बंद कर लिए हैं। अब देखिए इसकी सिलाई करनी है हमें ये इस तरह से। तो ये देखिए हमें ध्यान देना है कि ग्रीन पर ग्रीन और पिंक पे पिंक ही रहे। तो इसे आप इस तरह से सिल लें। ये देखिए इसकी सिलाई कंप्लीट हो गई है और यहाँ बीच में भी देखिए मैंने सिल दिया है इसे। आप चाहें तो देखिए यहाँ पे पॉम पॉम या फिर कोई फ्लावर लगा सकते हैं। तो ये ऐसे भी देखिए अच्छा लग रहा है।
तो देखिए ये कितना सुंदर doormat बना है। इसे आप देखिए ऐसे बनाकर आप अपने लिए पूजा आसन भी बना सकते हैं या फिर आप इसे फ्लावर पॉट के नीचे भी रख सकते हैं टेबल पर, Tablemat की तरह। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching.